पटना सीटी के माल सलामी थाना चितर के गारी वान टोला एलाके से पिछले तीन दिनों से रहस्त में धंक से गायब युवक रिंकू उर्फ अक्षे कुमार का सब नहीं मिलने से नाराज परिजन और अस्थानी लोगों ने माधों के पास अश्रवराजपत पर आगजनी कर को जाम कर हंगामा किया साथ ही पुलिस प्रशासन से रिंकू के शव की बड़ा मत्गी की वहीं हत्यारे दिनेश और खेसारी की जल्द गिरफतारी की मांग की अश्रवराजपत जाम होने के करण सरक प्रवाहनों की लंबी कतार लग गई हालांकि पुलिस मौके पर दिपावली के शुवस्तर पे आप तमाम देशवासियों को बढ़ाई इस साल प्रेल के दिप चलाएं अपने परिवार के साथ खोशिया मनाएं और हां पटाकों का पढ़ियों कम करें मैं स्वार नारानी एडिटर न्यूस्ट्राम24 अपने तमाम दर्शकों को एक बार फि हुआ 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 है खबरों में अपडेट रहने के लिए हमारे यूटूब चैनल न्यूस्ट्राम24 को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को जरूर दबाएं